नमस्कार बच्चों, चलिए आज हम सीबीएसई की class 8 एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक bharat ki khoj से chapter 2 talash का पाठ का सारांश और फिर उसके क्वेश्चन आंसर देखेंगे। इसमें आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, पेरी पेरी वेरी लॉन्ग, शॉर्ट, फिर वेरी शॉर्ट, फिर लॉन्ग क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे और विद एक्सप्लेन मिलेंगे। तो चलिए बच्चों हम शुरू करते हैं। भारत, सबसे पहला टॉपिक है भारत के अतीत की झांकी। नेहरू जी के मानस पटल पर भारत ही भारत रहा। भारत को बराबर समझने और विश्लेषण करने तथा बचपन को याद करने की कोशिश करते रहते थे। वे सोचते थे कि आखिर यह भारत है क्या, यह किस विशेषता का प्रतिनिधित्व करता है, यह कैसे शक्ति को खोता चला गया। जवाहरलाल नेहरू जनसंख्या का विशाल समूह होने के बावजूद इसके पास जानदार कुछ कहने लायक है या नहीं, ऐसा सोचा करते थे। यह विश्व से अपना तेल तालमेल किस प्रकार बैठाता है, इन सब बातों पर विचार करके वे भारत की मजबूती और एकजुटता का कारण जानना चाहते थे। नेहरू जी को भारत को एक आलोचक की दृष्टि से देखते थे। वह वर्तमान को तो देख रहे थे पर अतीत के कई अवशेषों को अनदेखा कर रहे थे। वे मन ही मन शंकित हो रहे थे कि क्या उन्होंने भारत को देख लिया है। वे भारत के अतीत की विरासत के बड़े हिस्से को खारिज करने का साहस कर रहे थे, जो बहुत ही सार्थक और टिकाऊ रहा है। परंतु अगर ऐसा होता तो भारत हजारों वर्षों तक अपने सभ्य अस्तित्व की पहचान बनाए रख सकता था। संपूर्ण भारत की विशेषता जानने के उद्देश्य से नेहरू जी ने भारत के पश्चिमोत्तर भाग में स्थित मोहनजोदड़ो के प्राचीन नगर घर और गलियों का निरीक्षण और परीक्षण किया। इनका समय 5000 वर्ष से भी अधिक पुराना बताया गया है। यह सभ्यता प्राचीन और पूर्ण विकसित थी, यही इसके स्थायी होने का कारण है। आश्चर्य की बात यह है कि यह सभ्यता 5 से 6000 वर्ष तक बनी रही और परिवर्तनशील तथा विकासमयी भी थी। इस संस्कृति के प्रभाव से फ्रांस, मिस्र, ग्रीस, चीन, अरब, मध्य एशिया, भूमध्य सागर के लोग भी रहे। इनसे प्रभावित होने के बाद भी अपनी सांस्कृतिक मजबूती के बल के कारण यह संस्कृति अपनी मजबूती बनाए रख सकी। नेहरू जी ने भारत के प्राचीन इतिहास तथा साहित्य का अध्ययन किया। उन्होंने चीन, पश्चिमी एवं मध्य एशिया से आए विद्वान यात्रियों द्वारा लिखे गए साहित्य का भी अध्ययन किया। पूर्वी एशिया, अंगकोर, बोरोबुदूर बहुत सी जगहों में भारत की उपलब्धियों के बारे में भी सोचने लगे। जवाहरलाल नेहरू ने हिमालय पर्वत को भी देखा और जन और उससे जुड़ी दंत कथाओं को भी जाना। वे महान पर्वत से निकलने वाली गंगा, यमुना, सिंधु, ब्रह्मपुत्र जैसी विशाल नदियों ने उन्हें आकर्षित किया और प्रभावित किया। इन नदियों के आसपास इतिहास बिखरा पड़ा है। इनके चारों ओर नृत्य, उत्सव, नाटक से संबंधित न जाने कितने पौराणिक कथाएं एकत्र पड़ी हैं। इसमें गंगा नदी विशेष महत्व रखती है, जिसने इतिहास के आरंभ से ही भारत के हृदय पर राज किया है और लाखों लोगों को अपने तट की ओर खींचा है। गंगा की गाथा में भारत की सभ्यता और संस्कृति की कहानी छिपी है। नेहरू जी ने भारत के अतीत की कहानी को समृद्ध करने वाली अजंता, एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं को अन्य स्थानों को देखा। उन्होंने आगरा और दिल्ली की खूबसूरत इमारतों को भी देखा, जिनका प्रत्येक पत्थर भारत के अतीत की कहानी को बयान कर रहा था। इसके बाद भी उन्होंने अपने पैतृक शहर इलाहाबाद और हरिद्वार में आयोजित कुंभ के मेले को भी देखा, जहां हजारों की तादाद में लोग आते हैं। उन्होंने 1300 साल पहले चीनी यात्रियों तथा अन्य लोगों द्वारा इन पर्वों की महिमा के बारे में लिखे लेख याद आ जाते हैं। उसमें कुछ मेले आज गुम हो गए हैं। वे हैरान होते हैं कि ऐसी कौन सी प्रबल आस्था थी या आस्था रही है जो लोगों को अनगिनत पीढ़ियों से भारत की इस प्रसिद्ध नदी की ओर खींचती रही है। अपने अध्ययन और यात्राओं से उन्हें यह पता चलता है कि भारत के अतीत में हर वह बात विद्यमान है जो भारत में भी शिक्षा देती हुई प्रतीत होती है। जवाहरलाल नेहरू को यह ज्ञात हो गया था कि उनके पूर्वजों की भूमि में लोग हंसते रोते, जीते जागते, प्यार करते, पीड़ा भोगते आबाद हो गए हैं। उन्हें जिंदगी की जानकारी की समझ थी। वे जब भी कहीं जाते थे उस स्थान से संबंधित चित्रकारी उनकी आंखों में घूम जाती थी। बनारस के पास से सारनाथ में महात्मा बुद्ध द्वारा दिया गया उपदेश उन्हें ऐसा लगता था जैसे बुद्ध अपना पहला उपदेश अभी दे रहे हों।
ढाई हज़ार वर्ष से अधिक समय बीतने पर उनकी प्रतिध्वनि सुनाई देती है। अशोक के पाषाण स्तंभों के शिलालेख पर एक ऐसे आदमी की कहानी थी जो सम्राट होकर भी अन्य सम्राट तथा राजाओं से अलग था। इस प्रकार उन्हें इतिहास की लंबी झांकी स्पष्ट दिखाई पड़ रही थी, जिसमें जय पराजय, उतार चढ़ाव सब कुछ था जो वर्तमान में जनता पर गहरा प्रभाव डाल रही थी। नेक्स्ट है भारत की शक्ति और सीमा। नेहरू जी का मानना है कि भारत की शक्ति के स्रोतों के पतनों के कारण को खोजा जाए तो पता चलता है, प्रत्येक क्षेत्र में आगे रहने वाला भारत पिछड़ता गया और पीछे रहने वाला यूरोप आगे निकल गया। इससे यूरोपीय देशों की सैन्य शक्ति भी बड़ी फलस्वरूप उन्होंने पूर्व दिशा में कदम बढ़ाए। भारत सहित सारे एशिया की यही कहानी थी। ऐसा क्यों हुआ, इसे सुलझाना सरल नहीं है। वास्तव में भारत पुराने समय में मानसिक सजगता, तकनीकी कौशल की कमी न थी। बाद की सदियों में इसमें गिरावट आती गई, रचनात्मक प्रवृत्ति में कमी आई और अनुकरण की प्रवृत्ति बढ़ती गई, जहां एक प्रकृति और ब्रह्मांड के रहस्य खोजने की क्षमता छीन होती जा रही थी, वही साहित्य सृजनात्मकता में वृद्धि हुई। भव्य कला तथा मूर्ति निर्माण पर पाश्चात्य प्रभाव पड़ा। जटिल पच्चीसकारी नक्काशी में बदलने लगी। भारत भी इसी बदलाव से न तो बच सका। सरल सजीव स्मृत भाषा की जगह अलंकृत और जटिल साहित्यिक शैली युक्त भाषा ने ले ली। इसके अलावा इस समय एक संकीर्ण मानसिकता का भी उदय हुआ। बच्चों, इससे महासागर को पार करने की, की प्रवृत्ति को बल मिला। प्रवृत्ति माने हैबिट। लोगों में मानसिक जड़ता, शारीरिक थकावट के कारण भारत का ह्रास होने लगा, जबकि अन्य देश प्रगति की ओर उन्मुख हो रहे थे, यानी सभी देश बढ़ रहे थे और भारत का पतन हो रहा था। नेहरू जी का मानना था कि यह स्थिति का पूरा सही सर्वेक्षण नहीं है। इसी जड़ता और गतिहीनता का अगर लंबा समय रहा होता तो इसका संबंध अतीत और वर्तमान से टूट गया होता। पुराने युग की समाप्ति तथा नए युग का उदय बंद नहीं हुआ था। यह निरंतरता भारत भारत में भी बनी रही। ऐसे नए लक्ष्यों का निर्धारण भले न हो सका हो, प्राचीन और पूर्वानुमान के बीच तालमेल बैठाने का प्रयास चलता रहा। इसी लालसा से देश को गति मिली और पुराने विचारों को सहेज कर रखने तथा नए विचारों को अपनाने की शक्ति मिली। अब bharat ki talash नेहरू जी जानते थे कि भारत के अतीत को जानने के लिए पुस्तकों का अध्ययन, प्राचीन स्मारकों तथा भवनों के दर्शन, सांस्कृतिक उपलब्धियों का अध्ययन, भारत के विभिन्न भागों की पद यात्राएँ जो पैर से चलकर के की जाती हैं उन्हें हम पद यात्राएँ कहते हैं, पर्याप्त होंगी। वे इन सबसे उनमें संतोष न हासिल हो सका जिसकी उन्हें तलाश थी। हाँ, इन सबसे उनमें भारत की समझ जरूर पैदा हुई। उन्होंने देखा कि इस समय भारत भयंकर गरीबी की दुर्गति और मध्यम वर्ग की कुछ कुछ संकुचित आधुनिकता का विचित्र मिश्रण है। यह सब कुछ बेचैन करने वाला था। नेहरू जी उच्च वर्ग के प्रशंसक न होकर भी अंग्रेजों से संघर्ष के लिए मध्यम वर्ग की ओर देखते थे। मध्यम वर्ग उस समय बुरे हालात से गुजर रहा था। वह तरक्की और विकास करना चाहता था, पर ऐसा न कर पाने के कारण वह अंग्रेजों के प्रति आक्रोशित था, यानी अंग्रेजों से गुस्सा था। वह अंग्रेजों की नीतियों को सही मानता था। वह अंग्रेजों को देश से बाहर करके एक अच्छा शासन चलाना चाहता था। असल में मध्य वर्ग इसी ढांचे की पैदाइश था, जो उस ढांचे को उखाड़ फेंकने में श्रम को सक्षम नहीं समझता था। इसी बीच नई ताकतों के उदय युवा बुद्धिजीवियों को उन गांवों की याद दिलाई जिनका अस्तित्व भूल चुके थे। भारत के गांव की ऐसी तस्वीर उन बुद्धिजीवियों के सामने आई जिनके वास्तविक अस्तित्व को वे पूरी तरह भूल गए थे। भारत तथा गांव की ऐसी दशा देखकर नेहरू जी बेचैन हो गए। जब तब उन्होंने उनके वास्तविक रूप को तलाशना शुरू किया। उनके लिए यह सही अर्थों में नई यात्रा थी। उन्होंने लगातार अपने लोगों की असफलताओं, कमजोरियों का दर्द युक्त एहसास था। जनता में कुछ ऐसी बातें जो मध्यम वर्ग में नहीं थी। मध्यम वर्ग केवल उत्तेजना से भरा हुआ था, यानी आक्रोशित था। नेहरू जी ने लोगों को, लोगों का अपनी सारी विविधता के साथ वास्तविक अस्तित्व है, उनकी विशाल संख्या होने के बावजूद भी उन्होंने उनसे बहुत अधिक आशा नहीं रखी। नेहरू जी इसलिए भी निराश नहीं हुए क्योंकि उन्होंने देखा कि भारतीय संस्कृति के कारण एक प्रकार की दृढ़ता और अंतःशक्ति है। वह लगभग 200 वर्षों दो, 200 वर्षों तक अंग्रेजों का अत्याचार झेल रहे हैं, परंतु बहुत कुछ तो इस कारण समाप्त भी हो गया है, पर उन्होंने बहुत कुछ सार्थक बचा रखा है जो प्राचीन भारतीय संस्कृति परंपरा का अंत बना हुआ है। इसमें कुछ निरर्थक तथा अनिष्टकारी तत्व भी हैं। अब भारत माता पढ़ते हैं। नेहरू जी जब सभाओं में जाते थे तो अपने श्रोताओं से हिंदुस्तान के सम्राट भारत की चर्चा अवश्य करते थे, जिसके नाम पर इस देश का नाम भारत पड़ा।
और देश के किसानों के समक्ष इस महान देश की चर्चा करते थे, जिसके लिए वे संघर्ष कर रहे हैं। उनको नेहरू जी बताते थे कि भिन्न भिन्न होकर भी वे कैसे एक हैं, सभी इस महान भारत के हिस्से हैं। उन्होंने सुदूर उत्तर पश्चिम पास से कन्याकुमारी तक की अपनी लंबी यात्रा के अनुभव के आधार पर बताया कि देश के सभी किसानों की समस्या एक जैसी है। देश के सभी स्थान सभी स्थानों के किसान गरीबी, कर्ज, निहित स्वार्थ, जमींदार महाजन पर पूरा जोर लगाकर पुलिस के अत्याचार आदि समस्याओं का सामना कर रहे हैं। सभी देशवासियों को मिलाकर इस देश को अंग्रेजों के चुंगल से आजाद करना है। नेहरू जी के लिए अनुभव कराना ज्यादा कठिन काम न था, क्योंकि उन्होंने प्राचीन महाकाव्य, दंत कथाओं तथा की जानकारी थी। उन्हें साहित्य के माध्यम से देश के बारे में जानकारी हो गई थी। नेहरू जी जैसे किसी सभा में पहुंचते हैं तो उनके स्वागत में भारत माता की जय के नारों से स्वर गूंज उठता है। वे उन्हीं से पूछ बैठते कि भारत माता की जय से उनका आशय क्या है, उनका तात्पर्य क्या है, मतलब क्या है। आश्चर्यचकित होकर एक दूसरे को देखते और सोचते कि क्या जवाब दे। फिर नेहरू जी की ओर देखते थे। अंत में वे श्रोताओं को बताते हैं, भारत वह सब कुछ है जो उन्होंने सोच रखा है। भारत इसके अलावा भी बहुत कुछ है। भारत के पहाड़, नदियां, जंगल, फैले हुए सभी खेत उन्हें बहुत प्रिय हैं। भारत की जनता उन्हें सबसे अधिक प्रिय है। इस विशाल धरती पर पहले लोग ही मूल रूप से भारत माता हैं और भारत माता की जय का अर्थ है जनता जनार्दन की जय। नेक्स्ट है, इस प्रकार भारत माता की भारत भारत माता का अर्थ क्या हुआ? जनता जनार्दन की जय। इस प्रकार भारतवासियों को भारत का हिस्सा समझकर उनकी आंखें चमकने लगती। उन्हें लगता कि मानो उन्होंने भारत की खोज कर ली है। भारत की विविधता और एकता, यानी भारत की अनेकता में एकता, विविध विविधता में एकता भी हो सकता है और एक अनेकता में एकता भी हो सकता है। विविधता यानी अनेकता, सभी प्रकार के अनेकता में एकता देखने के लिए भारत से अच्छा स्थान शायद ही कोई हो। यहाँ की विविधता या अनेकता, क्योंकि विविधता को भी कह सकते हैं, विविधता का पर्यायवाची अनेकता होता है, तो दोनों सब के अर्थ सेम है। यहाँ की विविधता भी अद्भुत है, जिसे स्पष्ट रूप से कोई भी देख सकता है, क्योंकि सब अनेक विविधता यानी अनेकता, अलग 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 अनेक प्रकार के लोग रहते हैं और फिर भी एक एक होकर के रहते हैं, तो यही अनेकता में एकता है।
जिसे स्पष्ट रूप से कोई भी देख सकता है। उत्तर पश्चिम इलाके में रहने वाला पठान सुदूर दक्षिण छोर में रहने वाले तमिल से भी बहुत कम समानता रखता है। अनेक विविधताओं के बावजूद सीमा के पास रहने वाले पठान पर भारत की छाप तमिल जैसी दिखाई देती है। यहाँ के पुराने तुर्क और दूसरी जातियां जो मध्य एशिया में बसी थी, इस्लाम के आने के पूर्व बौद्ध थी। उससे भी पहले वैदिक काल में हिंदू थी। यह क्षेत्र प्राचीन भारतीय संस्कृति के केंद्र में था, जो आज भी स्मारकों, मठों के अवशेषों से तक्षशिला के अवशेष मिल जाते हैं। यहाँ सारे भारत के अलावा एशिया के विभिन्न भागों से विद्यार्थी आकर शिक्षण शिक्षा ग्रहण किया करते थे। धर्म परिवर्तन के बाद भी लोगों ने जो मानसिकता कर ली थी वह पूरी तरह बदल सकी। अन्य प्रांतवासियों को भी अपनी अलग अलग विशेषताएं हैं, उनमें भारतीयता की छाप, गहरी छाप भी विद्यमान है। आश्चर्यजनक की बात यह है कि बंगाली, मराठी, गुजराती, तमिल, आंध्र, उड़िया, असली कन्नड़ मलयाली, सिंधी पठान या कश्मीरी राजपूत, हिंदुस्तानी भाषा जनता से बसा हुआ विशाल मध्य भाग सैकड़ों वर्षों तक अपनी पहचान बनाए रख सका। भारत की सभ्यता और संस्कृति ऐसी थी जिसने तमाम चीजों को आकार दिया। विदेशी प्रभाव भी भारतीय संस्कृति को प्रभावित न कर सके और उसी में समाहित हो गए। यहाँ विश्वासों, रीति रिवाजों के प्रति अपनी सहिष्णुता का पालन किया गया। नेहरू जी का मानना था कि अब तक के ज्ञात इतिहास में एक भारतवासी भारत के किसी भी भाग में जाकर अब वहां अपने घर की, अपनेपन की अनुभूति करता है, जबकि अन्य देश में जाकर वह अजनबी तथा परदेशी महसूस करता है। गैर भारतीय धर्म मानने वाले जो भारत में आकर बस गए हैं, वह कई पीढ़ियों के बाद भारतीय होकर रह गए हैं। यहूदी, फारसी, मुसलमानों को देखकर इसे जाना समझा जा सकता है। जिन भारतीयों ने इन धर्मों को स्वीकार कर लिया, वह भी धर्म परिवर्तन के बावजूद भारतीय बने रहे। बच्चों, आज जब राष्ट्रवाद की अवधारणा विकसित हो गई है, विदेश में भारतीय अधिक एकजुट होकर के रहते हैं, तो आज हिंदुस्तानी ईसाई कहीं भी जाए तो वह हिंदुस्तानी ही कहलाएगा। इस प्रकार हिंदुस्तानी मुसलमान को किसी भी देश में हिंदुस्तानी ही कहा जाता है। बच्चों, नेहरू जी सोचते थे कि अपनी मातृभूमि के बारे में हर कोई अपने अपने ढंग से सोचता है। वह अनगिनत छोटे छोटे गांव, कस्बों, शहरों और दूर दूर तक फैले खेतों के बारे में भी सोचते थे। वे जहां गए वहां वर्षा ऋतु की जादुई बरसात धरती का सौंदर्य बढ़ा देती है।
विशाल नदियों में बहते जल बर्फ से ढके खैबर पास के बर्फीले हिमालय के बारे में, नवजात फूलों से भरी पहाड़ी घाटी और उनके बीच से बहता झरना, इससे जो सुंदर तस्वीर बनती है उसे नेहरू जी संजोए रखते थे। जन संस्कृति देखते हैं, जन यानी लोग, लोगों की संस्कृति। अब भारत की तलाशी के क्रम में नेहरू जी जब भारतीय जनता के जीवन की गतिशीलता को देखते थे तो उसका संबंध अतीत से जोड़ देते थे, जबकि इन लोगों की नज़र भविष्य पर टिकी रहती थी। उन्हें हर जगह ऐसी सांस्कृतिक पृष्ठभूमि मिली, यानी ऐसा इंडियन कल्चर मिला जो लोगों को प्रभावित कर रही थी। इस पृष्ठभूमि में लोक दर्शन, परंपरा, इतिहास, प्राचीन कथाएं, मिथकों का ऐसा मेल था जो अलग कर पाना संभव नहीं था। इसके बीच रामायण, महाभारत जैसे ग्रंथ अपने पहुंच तक बनाए हुए थे। उनकी घटना, कथा आदि का नैतिक अर्थ हर मानस पर अंकित था। अनपढ़ ग्रामीणों को सैकड़ों पद, नैतिक देशों से भरी कहानियां याद थी। नेहरू जी ने महसूस किया कि यदि उनके मन में लिखित इतिहास और सुनिश्चित तथ्यों से निर्मित तस्वीर का भंडार है तो इन किसानों के मन में भी वैसी ही तस्वीर है। उनके मन की यह तस्वीर किसी साहित्य से कम नहीं है। इससे स्पष्ट होता था कि उनमें बौद्धिक विश्लेषण की शक्ति भरी है। अपनी इस यात्रा में नेहरू जी ने इन किसानों के चेहरे, आकार और उनके चर्म को देखा। उनके चेहरे संवेदनशील, देह बलिष्ठ थे तथा महिलाओं में नरमता, गरिमा और संतुलन के साथ अवसाद रहता था। किसी देहाती रास्ते पर चलते हुए जब वे मनोहर पुरुष या सुंदर स्त्री को देखते तो आश्चर्यचकित रह जाते, क्योंकि इनसे भीति चित्रों की याद तरोताजा हो जाती थी। वे सोचते थे कि इतने भयानक करने के बाद भी यह सौंदर्य कैसे बना रह सका। उन्हें लगा कि इन लोगों के माध्यम से बहुत कुछ किया जा सकता है, पर उन्हें ऐसा करने का अवसर मिलना चाहिए। नेहरू जी ने देखा कि उस समय भारत की आर्थिक और सामाजिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी। चारों ओर गरीबी और विपत्तियों का साम्राज्य था। इससे जिंदगी बन गई थी। समाज में भ्रष्टाचार तथा सुरक्षा की स्थिति बन गई थी। भारत की सच्चाई यह थी कि सब कुछ होने के बाद भी स्थिति को स्वीकारने की प्रबल प्रवृत्ति, नरमता और भलमनसाहत थी, जो हजार वर्षों की सांस्कृतिक विरासत की देन थी। इसे दुर्भाग्य भी न मिटा पाया, अर्थात भारतीय संस्कृति के आधारभूत तत्व में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। बच्चों, अब हम इसके लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे।
चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, नेहरू जी भारत को किस दृष्टि से देखते थे और क्यों देखते थे? नेहरू जी भारत को एक आलोचक की दृष्टि से देखते थे। वे एक ऐसे आलोचक थे जो वर्तमान को देखते थे पर अतीत के बहुत से अवशेषों को नापसंद करते थे। वह ऐसा इसलिए करते थे जिससे वे अतीत के पसंद या नापसंद दोनों पक्षों का अवलोकन कर सकें। तो बच्चों, ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि नेहरू जी भारत को किस दृष्टि से देखते थे। अब ये सारे क्वेश्चंस आप अपनी नोटबुक में भी लिखेंगे। चलिए, भारत के अतीत के बारे में जानने के लिए नेहरू जी ने किन-किन माध्यमों का सहारा लिया? इसका उत्तर है, भारत के अतीत के बारे में जानने के लिए नेहरू जी ने भारत को आलोचक की दृष्टि से देखा, देश के विभिन्न भागों की यात्रा शुरू की, उन्होंने महत्वपूर्ण स्मारकों तथा भवनों को देखा और इसके अलावा उन्होंने विभिन्न विदेशी यात्रियों को भारत यात्रा के वर्णन को भी पढ़ा। बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है थर्ड, नेहरू जी ने सिंधु घाटी सभ्यता को आश्चर्यजनक क्यों कहा है? इसका उत्तर है, नेहरू जी ने सिंधु घाटी सभ्यता को आश्चर्यजनक इसलिए कहा है क्योंकि यह सभ्यता या यह कल्चर पाँच से छह हजार वर्ष या इससे भी अधिक समय पहले परिवर्तनशील रहकर भी विकासमान रही, यह निरंतर कायम रहे। सिंधु घाटी सभ्यता किस स्थान से संबंधित है? सिंधु घाटी सभ्यता भारत के पश्चिमोत्तर दिशा में सिंधु घाटी मोहनजोदड़ो नाम से स्थान से संबंधित है। यह सभ्यता यहाँ चारों ओर फैली थी, जिसका समय चार से पाँच हजार वर्ष पहले का बताया जाता है। हिमालय के हृदय से कौन-कौन सी नदियां निकलती हैं? सिंधु नदी की विशेषता पाठ के आधार पर लिखिए। इसका उत्तर है, हिमालय पर्वत के हृदय से गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र तथा सिंधु जैसी अनेक नदियां निकलती हैं। सिंधु हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदी है, इसे इंडस भी कहा जाता है। इसी के आधार पर भारत का नाम या इंडिया या हिंदुस्तान पड़ा। नेहरू जी स्मारकों, गुफाओं तथा इमारतों की ओर क्यों आकर्षित होते थे? नेहरू जी अजंता, एलोरा और एलिफेंटा की गुफाओं, प्राचीन स्मारकों, आगरा एवं दिल्ली में बनी इमारतों की ओर इसलिए आकर्षित होते थे क्योंकि इनमें लगा एक एक पत्थर भारत के अतीत की कहानी कहता प्रतीत होता है। अजंता, एलोरा और एलिफेंटा की गुफा महाराष्ट्र के औरंगाबाद में है।
चलिए, भारत के अतीत की झांकी अंश से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? भारत के अतीत की झांकी आज से हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि भारतीय संस्कृति अत्यंत प्राचीन है, यह विपरीत परिस्थितियों में भी मजबूत बनी रही और इसका महत्व भविष्य में भी बना रहेगा। यही भारत की नींव का आधार है। पाठ के आधार पर भारतीय संस्कृति की विशेषताएं लिखिए। भारत की शक्ति और सीमा नामक इस पाठ से भारतीय संस्कृति के बारे में पता चलता है कि भारतीय संस्कृति अत्यंत पुरानी है। इसमें समय समय पर कुछ बदलाव अवश्य हुए हैं, पर इसका स्वरूप नष्ट नहीं हुआ। यह पुराने विचारों के साथ साथ नए विचार आत्मसात करने में सक्षम है। तक्षशिला की प्रसिद्धि का कारण पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तक्षशिला एक महान विश्वविद्यालय तथा भारतीय संस्कृति का केंद्र था, जो 2000 वर्ष पहले प्रसिद्धि के चरम शिखर पर था। यह भारत भर के ही नहीं बल्कि एशिया के विद्यार्थी ज्ञानार्जन हेतु आते थे। अपनी मातृभूमि की तस्वीर के रूप बारे में नेहरू जी की क्या-क्या राय थी? अपनी मातृभूमि की तस्वीर के बारे में नेहरू जी की क्या-क्या राय थी? अपनी मातृभूमि की तस्वीर के बारे में नेहरू जी की कोई राय नहीं, राय थी कि सभी के मन में अपनी अपनी मातृभूमि की अलग-अलग तस्वीर होती है। कोई भी दो आदमी बिल्कुल एक समान नहीं सोच सकते, इसलिए भारत की विविधता में भी एकता है। भारत की अनेक होने के बावजूद भी वे एक हैं। भारत के सीमांत क्षेत्र में भारतीय तथा एकता के दर्शन कैसे होते हैं? भारतीय की सीमा पर बसने वाले प्रदेश तथा अपने पड़ोसी देशों के साथ अत्यंत गहराई से जुड़े हुए हैं। अफगानिस्तान में बसने वाले पुराने तुर्क और दूसरी जातियों इस्लाम के आने से पहले बौद्ध थी। यह जातियां उससे भी पहले वैदिक काल में हिंदू थी, जो प्राचीन भारतीय संस्कृति के केंद्र हुआ करते थे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, भारत के प्रति नेहरू जी के मन में क्या-क्या विचार उठते थे? भारत को देखकर नेहरू जी आश्चर्यचकित हो जाते थे। वे सोचते थे कि आखिर भारत है क्या, अतीत की कौन-कौन सी विशेषताएं इसमें छपी हैं, इसकी प्राचीन शक्तियां किस प्रकार खो गई हैं। आज यह जनसंख्या का विशाल बसेरा है, पर इसके पास क्या है जो इसे शानदार बनाता है? आधुनिक विश्व से यह अपना तालमेल किस प्रकार बैठता है, ये आदि विचार उनके मन में आते थे। भारतीय संस्कृति, महात्मा बुद्ध, अशोक और अकबर ने इसे किस प्रकार समृद्ध किया है, पाठ के आधार पर लिखिए। देखिए very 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 important questions कि इंडियन कल्चर को महात्मा बुद्ध, अशोक और अकबर ने किस प्रकार इसे समृद्ध किया है। देखने पर भारत इंडियन कल्चर को देखने पर पता चलता है कि बच्चों, महात्मा बुद्ध ने बनारस के निकट सारनाथ में सबसे पहला जो उपदेश दिया वो सारनाथ में दिया और सारनाथ बनारस के निकट है, बनारस यानी वाराणसी। आज वह सब आज भी प्रतिनिधित्व होता है जो सम्राट अशोक होकर भी किसी अन्य राजा या सम्राट से बना रहा। अकबर फतेहपुर सीकरी में बैठकर के विभिन्न धर्मों के विद्वानों से वाद विवाद करके मनुष्य की शाश्वत समस्या का हल तलाश करते हुए भारतीय संस्कृति को समृद्ध करता है। नेहर नेक्स्ट है, नेहरू जी के व्यक्तित्व से आपको क्या शिक्षा मिलती है, पाठ के आधार पर लिखिए। नेहरू जी भारतीय संस्कृति एवं सभ्यता तथा भारत के अतीत से गहरा लगाव रखते थे और अपनी संस्कृति की महानता एवं महानता के सामने लाना चाहते थे। बच्चों, इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें भी अपनी सभ्यता एवं संस्कृति पर गर्व करना चाहिए। इसे नष्ट होने तथा दूषित होने से बचाए रहने का हमें हर संभव कोशिश करनी चाहिए और इसका प्रयास करनी चाहिए। नेहरू जी ने भारत माता यानी जनता जनार्दन का क्या अर्थ बताया था? नेहरू जी ने सभा में उपस्थित किसानों को बताया कि भारत माता किसी स्थान, क्षेत्र, प्रांत विशेष मिट्टी न होकर समूचे भारत यानी पूरे विश्व, पूरे भारत की मिट्टी, इसके पहाड़, इसकी नदियां, इसके जंगल, चारों फैले हरे भरे खेत और भारत की जनता, सभा में उपस्थित सभी लोग, वे सभी अखंड भारत के अंग हैं। भारत माता की जय का माध्यम उन्होंने अखंड भारत के अंश हैं। इस प्रकार विश्व में भारत माता है, इस प्रकार उन्होंने एकता का संदेश दिया। भारत माता की जय का अर्थ क्या है? जनता जनार्दन की जय। लास्ट है नेहरू जी, ये लास्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेहरू जी ने भारत को की को किस प्रकार की तस्वीर को सहेज कर रखना चाहते थे? राइट, नेहरू जी भारत की सुंदर तस्वीर सहेज कर रखना चाहते थे, जिसमें वे दूर दूर तक फैले मैदान और उनके पास आसपास बसे गांव, कस्बे तथा शहर, मैदानी तथा पहाड़ी इलाकों या बागों में बहती नदियां, ठंडे पर बर्फ से ढकी चोटियों वाले हिमालय, देश का दक्षिण भाग, कश्मीरी आदि के सुंदर दृश्य थे। बच्चों चलिए इस क्वेश्चंस को हम दोबारा से देखते हैं, शुरू से ही देख लेते हैं। नेहरू जी भारत की किस प्रकार की तस्वीर को सहेज कर रखना चाहते थे? उन्होंने कहा है कि नेहरू जी भारत की किस प्रकार की तस्वीर को सहेज कर रखना चाहते थे? नेहरू जी भारत की सुंदर तस्वीर सहेज कर रखना चाहते थे और जिसने दूर दूर तक फैले हरे भरे मैदान, उनके आसपास बसे गांव, कस्बे, शहर, मैदानी तथा पहाड़ी भागों में बहती नदियां, ठंडे पर बर्फ से ढकी चोटियों वाला हिमालय, देश का दक्षिण भाग तथा कश्मीर आदि के सुंदर दृश्य हों। इस तस्वीर में वर्षा ऋतु की वर्षा ऋतु की हरियाली, नवजात फूलों से नदी घाटियां तथा उनमें कल-कल करते बहते हुए झरने हों। नेहरू जी भारत की ये जो तस्वीर है इसको सहेज कर रखना चाहते थे, यानी भारत के पहाड़, पर्वत, पेड़ पौधे, फूल और भारत के लोग और उनकी विविध अनेकता में एकता को। तो बच्चों ये क्वेश्चंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने ये दोबारा से आपको दिखाया है। और बच्चों एक बार और बताता चलूं कि नेक्स्ट चैप्टर के लिए नेक्स्ट वीडियो आप Akshar Mantra YouTube channel की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। आप देख रहे हैं Akshar Mantra YouTube channel, तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अपना प्यार देने के लिए तहे दिल से हार्दिक स्वागत है। धन्यवाद। Thank you very much. जय हिंद, वंदे मातरम।